नमस्कार मित्रों, जीएसटीएन की तौर की तरफ से मैं आप सभी का आज की वेबिनार में हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरा नाम है संजय कुमार शर्मा और मैं जीएसटीएन में ट्रेनिंग टीम में एक मेंबर हूं। मेरे साथ मेरे दो साथी श्री रफ़ी अहमद किदवई और मिस अंकिता, वो भी आज जुड़े हुए हैं। आपके जो भी सवाल हैं कृपया करके उनको चैट बॉक्स में डालिए। हम पूरी कोशिश करेंगे कि वेबिनार के दौरान आपके हर सवाल का हम जवाब दे पाएँ। आज हम refund से जुड़े हुए कुछ नई सुविधाएं जो पोर्टल पे उपलब्ध उपलब्ध कराई गई हैं उनके बारे में चर्चा करेंगे। तो आज का एजेंडा देख लेते हैं वेबिनार का। आज के वेबिनार में के एजेंडा में तीन आइटम हैं। सबसे पहले है कि Track Refund Application Status. ये एक नई सुविधा दी गई है टैक्स पेयर्स को अपनी Refund Application का स्टेटस खुद चेक करने की। दूसरी है withdrawal of refund application in form GST RFD zero one W. इस इसके द्वारा टैक्स पेयर अपने द्वारा फाइल किए गए Refund Application को विड्रॉ कर सकते हैं। और तीसरी सुविधा जो दी गई है जिसके बारे में हम आज चर्चा करेंगे वो है filing appeal against refund order in form GST APL zero one. तो एक एक करके आज के सारे टॉपिक्स की तरफ चलते हैं। सबसे पहले देखते हैं Track Refund Application Status कैसे की जा सकती है। तो आप सबको बताना चाहूंगा कि Track Refund Application Status आप दो तरीके से कर सकते हैं। आप इसको प्री लॉगिन में भी कर सकते हैं और आप इसको पोस्ट लॉगिन में भी कर सकते हैं। अभी तक अगर आपको आपने कोई Refund Application फाइल की होती थी और आप उसका स्टेटस जानना चाहते थे तो आपको उसका करंट स्टेटस नहीं पता लगता था। आपको ये नहीं पता लगता था कि इसमें अब तक कितनी स्टेजेस कंप्लीट हो चुकी हैं और अभी कितनी स्टेजेस पेंडिंग है और आज की तारीख में उसका स्टेटस क्या है। तो जब आप Refund Application फाइल करते हैं तो एक एप्लीकेशन रेफरेंस नंबर जनरेट होता है जिसको हम एआरएन भी कहते हैं, और इस इसी एआरएन का इस्तेमाल करते हुए आप अपनी एप्लीकेशन को ट्रैक कर सकते हैं। ये आप प्री लॉगिन में भी कर सकते हैं और पोस्ट लॉगिन में भी कर सकते हैं। दोनों का नेविगेशन भी लगभग बराबर है, लेकिन अगर आप ये पोस्ट लॉगिन में करते हैं तो आपको कुछ अतिरिक्त जानकारी मिलती है। यहाँ पर एक है कि आपको अपने टैक्स पीरियड और refund क्लेम्ड, जब अगर आप फाइलिंग ईयर का इस्तेमाल करते हैं पोस्ट लॉगिन में तो आपको टैक्स पीरियड और refund क्लेम्ड की जानकारी अतिरिक्त तौर पे मिलती है। इसके अलावा अगर आपको बैंक अकाउंट अपना वैलिडेट या अपडेट करने की ज़रूरत है, यानी कि आपका जो बैंक अकाउंट refund पर्पज से आपने पहले डिक्लेयर किया था, अगर वो उसका वैलिडेशन फेल हो गया है तो उसको अपडेट करने की सुविधा भी आपको पोस्ट लॉगिन में ही मिलेगी। तो सबसे पहले देख लेते हैं कि प्री लॉगिन में आप कैसे ट्रैक कर सकते हैं।
तो आप पोर्टल पे अगर जाकर के सर्विसेज सेलेक्ट करते हैं और सर्विसेज के बाद आपको यहाँ पर एक track refund, track application status का बटन दिखता है। तो अगर आप इसको सेलेक्ट करेंगे तो नीचे आपको ट्रैक एप्लीकेशन स्टेटस के मॉड्यूल्स के सिलेक्शन के लिए बॉक्स दिखता है और यहाँ पर आपको सभी तरह के जो मॉड्यूल्स हैं जिनमें अभी ट्रैकिंग की सुविधा दी गई है वो सब यहाँ से सेलेक्ट आप कर सकते हैं। तो क्योंकि हम refund की बात कर रहे हैं तो आप यहाँ से refund चूज करके आगे बढ़ सकते हैं। अब ये डिपेंड करेगा कि आपकी एप्लीकेशन कितनी स्टेजेस से गुजरती है। एक बहुत ही सिंपल केस में शायद आपकी एप्लीकेशन चार या पाँच स्टेजेस से ही गुजरेगी, लेकिन अगर आपके केस में प्रोविजनल refund भी एप्लीकेबल है या अगर आपके केस में नोटिस इशू किया जाता है या कोई refund विदहोल्ड होता है तो उसमें स्टेजेस बढ़ भी सकती हैं। तो हम एक सबसे सिंपल सिनेरियो यहाँ पर लेकर के चल रहे हैं कि आपने एप्लीकेशन जब फाइल की और ए आर एन जनरेट हो गया तो आपका R F D one zero one successfully file हो गया है। उसके बाद टैक्स ऑफिसर अगर उसको एक्नॉलेज कर लेता है तो आर एफ डी ज़ीरो टू के माध्यम से करता है, तो वो स्टेटस आपको अगर आपका पूरा हो गया है तो वो भी दिखेगा। अगर आपका refund ऑर्डर इशू हो गया है, पार्शियल हो चाहे आ, या रिजेक्ट हो जाए या कंप्लीट हो, और उसके बाद पेमेंट ऑर्डर इशूड और डिसबर्सल, तो ये एक सबसे सिंपल स्थिति होती है refund एप्लीकेशन के लिए। इससे ज़्यादा भी हो सकती है जैसा मैंने बताया। तो अगर आप refund मॉड्यूल सेलेक्ट करके उसके नीचे अपना A R N status, A R N number अगर आप एंटर करते हैं और फिर सर्च पे क्लिक करते हैं तो आपको इस तरीके से एक डिटेल्ड स्टेटस आपके ए आर एन का दिख जाता है। अब इसमें आपकी सुविधा के लिए इनको कलर कोड किया हुआ है। आप देख सकते हैं कि इसमें कुछ स्टेजेस हैं जैसे आर एफ डी ज़ीरो वन और आर एफ डी ज़ीरो टू, इनको ग्रीन कलर में दिखाया हुआ है। इसका मतलब ये है कि ये दो स्टेजेस पार हो चुकी हैं और आपकी जो एप्लीकेशन है वो अभी तीसरी स्टेज पर पहुँची हुई है, लेकिन वो तीसरी स्टेज अभी उसने पार नहीं की है। तो जो भी स्टेज इसमें दिख रही है ग्रे कलर में वो अभी पेंडिंग है। इसके अलावा आपको अपनी ए आर एन से जुड़ी कुछ आ, मूल जानकारियां भी यहाँ पर दिख जाती हैं, जैसे A R N number, type of A R N, किस कैटेगरी में आपने ये एप्लीकेशन लगाई थी, आपकी डेट क्या थी एप्लीकेशन लगाने की, आपका ज्यूरिसडिक्शन किसके पास है। इसी तरीके से आप केस हिस्ट्री भी डेट वाइज देख सकते हैं और उसका जो करंट स्टेटस है वो आपको नीचे रेड कलर में दिख जाता है। तो इस तरीके से आपको एक ही स्नैपशॉट में आपकी एप्लीकेशन का हर स्टेट स्टेटस जो कंप्लीटेड है या जो अभी पेंडिंग है वो आपको दिख जाता है।
अब देख लेते हैं कि अगर आप पोस्ट लॉगिन में Refund Application Status चेक करना चाहते हैं तो आपको कैसा दिखेगा। तो यहाँ पर भी जैसा मैंने पहले बताया था, आपका जो नेविगेशन है वो बिल्कुल सेम है। आप लॉगिन करने के बाद सर्विसेज सेलेक्ट करते हैं, फिर ट्रैक एप्लीकेशन स्टेटस सेलेक्ट करते हैं, उसके बाद मॉड्यूल सेलेक्ट करते हैं, इसमें कोई चेंज नहीं है। लेकिन इसके बाद जब आप नेक्स्ट पेज पर जाते हैं तो यहाँ पे आपको मॉड्यूल के नीचे फाइलिंग ईयर का ऑप्शन भी दिखता है और एआरएन का ऑप्शन भी दिखता है। तो पहले मैं आपको दिखाता हूँ कि अगर आपने फाइलिंग ईयर में एंट्री की है और फाइलिंग ईयर चूज किया है तो उस साल में आपने जितनी भी Refund एप्लीकेशंस या जितने भी एआरएन लगाए थे refund से रिलेटेड, वो आपको दिख जाएंगे और उसका एक एक्शन या स्टेटस का कॉलम में आपको उसका करंट स्टेटस भी दिख जाएगा। अब अगर आप इसमें एआरएन पे क्लिक करते हैं तो आपका जो refund एआरएन का रसीद है वो आपको पीडीएफ में आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं, देख सकते हैं। और अगर आप इसके एक्शन या स्टेटस वाले कॉलम में जाकर के उस पर क्लिक करते हैं, जो भी वो भी हाइपरलिंक्ड है, तो आपको सीधा-सीधा वो आपको Refund Application के स्टेटस पेज पे ले जाएगा। और जैसे अभी हमने प्री लॉगिन में देखा था वही चीज़ आपको अब पोस्ट लॉगिन में दिखेगी। लेकिन अगर आप एआरएन सेलेक्ट करते हैं और फाइलिंग ईयर सेलेक्ट नहीं करते हैं, जैसा आप यहाँ देख रहे हैं, तो आपको सीधा-सीधा सिस्टम जो है स्टेटस पेज पे ले जाएगा और यहाँ पर भी आपकी जो एप्लीकेशन की स्टेज है वो आपको दिख जाती है, उसकी बेसिक जानकारी दिख जाती है और उसके अलावा उसके केस हिस्ट्री दिख जाती है और उसका करंट स्टेटस भी दिख जाता है। तो इन चीज़ों में कोई फर्क नहीं है। अब इसमें दो चीज़ें एक्स्ट्रा थी। एक तो ये एक जो मैंने आपको पहले बताया कि उसमें आप अपनी अमाउंट और पीरियड भी देख सकते हैं। इसके अलावा अगर आपका बैंक अकाउंट वैलिडेशन फेल हो गया है तो ये टैब आपको दिखेगा। अगर वो वैलिडेटेड है तो ये आपको टैब नहीं दिखेगा और इसको सेलेक्ट करके आप अपना बैंक अकाउंट वैलिड अपडेट भी कर सकते हैं। तो हमने जो पहली जो सुविधा प्रोवाइड की गई थी वो हमने देख ली। अब हम दूसरी सुविधा पे चलते हैं। ये है withdraw refund application using form GST RFD zero one W. तो देखिए, अगर आप Refund Application फाइल करते हुए कोई गलती कर देते हैं, उसमें कोई डिटेल आपसे छूट जाती है या गलत भर दी जाती है, तो पहले आपके पास कोई तरीका नहीं था उसको विड्रॉ करने का। आपको इंतजार करना पड़ता था कि टैक्स अधिकारी उसको रिजेक्ट करे और फिर आप उसके लिए दोबारा एप्लीकेशन फाइल करें। लेकिन आज की तारीख में एक ये नया फॉर्म पोर्टल पे उपलब्ध हो चुका है और अगर आपने Refund Application फाइल कर दी है तो आप उसको विड्रॉ कर सकते हैं। लेकिन इसमें एक शर्त है कि इसमें एक्नॉलेजमेंट वाली जो स्टेज होती है, यानी कि R F G S T R F D zero two के द्वारा टैक्स अधिकारी जब इसको एक्नॉलेज कर लेता है उस स्टेज तक आप इसको विड्रॉ कर सकते हैं। अगर ये स्टेज पार हो गई है और अगली स्टेज पर एप्लीकेशन आपकी फ्लो हो चुकी है तो आप विड्रॉ नहीं कर पाएंगे। अब जाहिर सी बात है, अगर आप विड्रॉ करेंगे तो अगर आपके क्रेडिट या कैश लेजर से कोई डेबिट हुआ था तो वापस वो अमाउंट क्रेडिट हो जाएगा और आप उस पीरियड की या उसके एक पार्ट पीरियड की या उसको किसी और पीरियड के साथ क्लब करके भी तीनों तरीके से एक फ्रेश एप्लीकेशन refund के लिए दोबारा लगा सकते हैं। तो देखिए सिस्टम पे आप इसको कैसे इस्तेमाल करेंगे। आप लॉगिन करने के बाद सर्विसेज चूज करेंगे, यूज़र सर्विसेज पे जाएंगे, उसके बाद माई एप्लीकेशंस पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर आकर के आपको एप्लीकेशन टाइप दिखेगा, तो उसमें आप एप्लीकेशन टाइप चूज कर लेते हैं। और क्योंकि ये पहले से ही फाइल्ड एप्लीकेशन है तो इसमें आप पीरियड से भी चूज कर सकते हैं। तो आप पीरियड, जिस पीरियड में आपने ये फाइल की थी वो पीरियड आप यहाँ पे एंटर कर दीजिए और सर्च पे चले जाइए। तो यहाँ पर आपको A R N oblique R F N वाले कॉलम में आपकी जो फाइल्ड refund Application है उसका हाइपरलिंक दिख जाता है और उसका स्टेटस भी दिख जाता है। तो अगर वो फाइल्ड स्टेज पर है, यानी कि उससे आगे नहीं बढ़ी है या एक्नॉलेज्ड स्टेज पर है, तो आप refund Withdraw, एप्लीकेशन Withdraw कर पाएंगे। तो उसके लिए आप यहीं पे हाइपरलिंक पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर Withdraw Refund Application का जो बटन है वो आपका अनेबल हो जाता है, इसको आप सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद जब आप refund Application फाइल करते हैं तो आपको उसमें कारण या ग्राउंड भी देना पड़ता है, ये एक मैंडेटरी फील्ड होता है। तो इसमें कुछ फील्ड्स प्री पॉपुलेटेड होते हैं, वो अगर आपके केस में अप्लीकेबल है तो आप वो सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आपके केस में अदर्स है तो आप others specify, please specify select करके उसका रीज़न यहाँ पर लिख सकते हैं। 500 कैरेक्टर्स की इसमें लिमिट है। और उसके बाद आपकी एप्लीकेशन जो है वो कंप्लीट हो गई है और यहाँ पे आप देख सकते हैं जनरेट रेफरेंस नंबर का एक टैब है, तो ये आप क्लिक करेंगे और उसके बाद आपके पास प्रीव्यू और फाइलिंग दोनों के ऑप्शन खुल जाते हैं। आप नीचे देख सकते हैं यहाँ पर प्रीव्यू के लिए है और फाइलिंग के लिए विद डीएससी और ईबीसी। तो इस तरीके से आप एक अपनी already filed refund application withdraw कर सकते हैं। अब जो तीसरी सुविधा टैक्स पेयर्स को रिसेंटली प्रोवाइड की गई है पोर्टल पे वो है filing an appeal against refund order in form GST APL zero one, यानी कि अपील मॉड्यूल को refund के साथ इंटीग्रेट कर दिया गया है और अब आप ऑनलाइन एक अपील फाइल कर सकते हैं।
तो अगर आप एक Refund Order के अगेंस्ट में अपील फाइल करना चाहते हैं तो वहाँ पर नेविगेशन इसी प्रकार रहेगा कि आप लॉगिन करने का सर्विसेज पे जाएंगे, यूज़र सर्विसेज पे जाएंगे, फिर माई एप्लीकेशन पे जाएंगे, उसके बाद अपील टू अपीलेट अथॉरिटी पे क्लिक करेंगे और उसके बाद न्यू एप्लीकेशन सेलेक्ट करेंगे। और ऑर्डर टाइप उसके बाद आपको सेलेक्ट करना पड़ता है, जिसमें आप Refund Order, उसका नंबर एंटर करने के बाद सर्च बटन दबा सकते हैं और category of cases under dispute ये आप सेलेक्ट कर सकते हैं। ये आप फाइलिंग के दौरान करेंगे। एक से ज़्यादा category of cases under dispute आप ऐड कर सकते हैं। तो अगर आपका डिस्प्यूट एक से ज़्यादा ग्राउंड पर है तो वो आप एक से ज़्यादा भी सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा जो आपकी अपील की एप्लीकेशन है वो उसके लिए एक टेम्पलेट प्रोवाइड किया गया है, उसके लिए एक डाउनलोड बटन भी अप्लाई दिया गया है। वहां से आपको डाउनलोड करके इसको फिल करके और फिर पीडीएफ फॉर्म में इसको कन्वर्ट करके ये लगाना भी आपके लिए ज़रूरी है। तो ये पोर्टल पर कैसे होगा ये आगे आगे आपको मैं दिखाऊंगा। इसके अलावा आप डिस्प्यूटेड अमाउंट एंटर कर सक, एंटर करना है आपके लिए, और अगर आप इसमें कोई सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट लगाना चाहते हैं तो उसकी भी सुविधा है, वो भी आप ऐड कर सकते हैं। ऑथराइज सिग्नेटरी आप ड्रॉप डाउन से सेलेक्ट कर सकते हैं और उसके बाद फाइलिंग कर सकते हैं। तो देखिए पोर्टल पे आप कैसे करेंगे, आपने लॉगिन करने के बाद सर्विसेज सेलेक्ट किया, उसके बाद माई एप्लीकेशन सेलेक्ट किया, उसके बाद एप्लीकेशन टाइप में जाने के बाद आपने appeal to appellate authority select किया और न्यू एप्लीकेशन पे क्लिक किया। इसके बाद ऑर्डर टाइप आपने सेलेक्ट किया, जिसमें आप Refund Order सेलेक्ट करेंगे इस केस में, और उसके बाद में उसका ऑर्डर नंबर आप एंटर करेंगे इस बॉक्स में और फिर आप सर्च पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये वाला पेज खुल जाता है, जिसमें आपका ऑर्डर नंबर और बाकी डिटेल्स, ऑर्डर की डेट, डेट ऑफ कम्युनिकेशन वगैरह वगैरह, ये सारी डिटेल्स यहाँ पे आपको दिख जाती हैं। और category of case under dispute, ये आप एक या एक से ज़्यादा ग्राउंड सेलेक्ट करके चूज कर सकते हैं और यहाँ पे ऐड बटन करके एक से ज़्यादा भी कर पाएंगे। तो देखिए ये सारी कैटेगरीज इसमें दी हुई हैं, तो इसमें जो भी, जो भी ग्राउंड आपके केस में एप्लीकेबल है वो आप सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद देखिए यहाँ पर एक क्लिक here का एक हाइपरलिंक्ड बटन है, तो इससे आपको एनेक्शर डाउनलोड यहाँ पे कर सकते हैं, जो आपको फिल करके पीडीएफ में कन्वर्ट करना है। तो वो बटन यहाँ पर है।
और उसके बाद आपको अपलोड करना पड़ेगा। जब आपने उसको डाउनलोड करके फिल कर दिया है और पीडीएफ में कन्वर्ट कर दिया है तो उसका अपलोड का ऑप्शन यहाँ से है, तो आप अपलोड कर देंगे उसको। उसके बाद आप डिस्प्यूटेड अमाउंट एंटर कर देंगे। इसमें पेमेंट डिटेल्स प्री पॉपुलेटेड आएंगी। एप्लीकेबल डिटेल्स आपको अमाउंट अंडर डिस्प्यूट में भरना है और amount of refund claimed auto populated होगा। उसके बाद में अगर आपका कोई सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट भी आप इसमें लगाना चाहते हैं तो उसके लिए यहाँ पर एक बटन दिया हुआ है, इसको आप इस्तेमाल करके सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स भी अपलोड कर पाएंगे। और उसके बाद में बहुत सिंपल प्रोसेस है, जैसे आपकी बाकी एप्लीकेशंस होती हैं, आप उसको प्रीव्यू कर सकते हैं। प्रीव्यू का बटन यहाँ नीचे दिया हुआ है, ये देखिए प्रीव्यू हो गया आपका एप्लीकेशन। उसके बाद proceed to file with DSC और ईबीसी, और उसके बाद में फाइलिंग के बाद में आप इसको, इसका जो एक्नॉलेजमेंट है वो डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज की वेबिनार में हमने तीन चीज़ों पर चर्चा की। तीनों चीज़ें refund से जुड़ी हुई थी और तीनों ही रिसेंटली पोर्टल पे इम्प्लीमेंट हुई हैं। तो आशा है आपको पूरी जानकारी मिली होगी और हम आपके सारे सवालों का जवाब भी दे पाए होंगे। तो आप सभी का आज की वेबिनार में हमसे जुड़ने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद। जाने से पहले मैं शुक्रगुजार हूँ अपने सीईओ साहब का, जिनकी प्रेरणा से हम ये वेबिनार्स करते हैं, हमारे सब साथी, हमारी टेक्निकल टीम, जिनकी हेल्प से हम ये वेबिनार्स आपके सामने ले आ, ला, ला पाते हैं। धन्यवाद। जय हिंद।